हिलो फ्रेंड्स क्यां निश्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं फ्रेंड्स चेदिया भी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो नीचे दिए रेट कलर के सबस्क्राइब पर पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें इसके साथ याफ वैल की आइकन को भी दवाईए ताकि चब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे तो चलिए फ्रेंट साच के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताती हूँ एक और नई जानकारी के बारे में जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने सरीर में पानी की कमिको के इस तरह से दूर कर सकते हैं दोस्तो गर्मियों को मौसम है और इस मौसम में सरीर में डी हाइडरेशन की प्रॉबलम जो है वै काफी कॉमन है तो आप अपनी बॉड़ी को हाइडरेट रखने के लिए खीरे का सेवन करिए खीरे में 95 प्रतिशक पानी होता है यह आपके सरीर को डी हाइडरेशन से बचाता है एक कप खीरा लग फ़ग एक गलास पानी जितनी प्यास आपकी पुझा सकता है यह सरीर के तापमान को सामाने रखने में भी आपकी मदद करता है इसके अलावा खीरे में बिटामिन A और बिटामिन C के अलावा फॉलिक एसेड और फाइवर बहुत अच्छी मात्रा में पाय जाता है जो कि आपके सरीर के टॉक्सिंस को बाहर निकालने में आपकी मदद करता है गर्मियों के मौसम में आप खीरा खाईए यह आपके सरीर को डिहाइडरेशन से बचाएगा अच्छे परिग्राम के लिए आप क्या कर सकते हैं खीरे के जूस में पौधीना या फिर नीबू कर रस मिलाकर भी आप पी सकते हैं तो इससे आपका डाइजेशन सिस्टम भी सही रहेगा खीरे का सेवन हमें फाइवर बिटामिन सी प्रदान करता है तो आप इसका सेवन बिल्कुल करिए यह आपके सरीर को हमेशा हाइडरेट रखने में मदद करेगा उमीद करते हूं दोस्तों कि यह चोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके